आज हम सुनेंगे अश्विन मास के कृष्ण पक्ष एकादशी यानि के इंद्रा एकादशी की व्रत कथा तो चलिए शुरू करते हैं एक समय की बात है राजा इंद्रसेन महिश्मती नगरी में राज करते थे उनके माता पिता का स्वर्वास हो चुका था अचानक से एक रात उन्हें स्वपन आया कि उनके माता पिता यमलोक में कश्ट भोग रहे है नींद तूट जाने पर वे चिंतित हो गए कि किस प्रकार से अपने पित्तरों को इस यातना से मुक्त किया जाए इस विशय पर उन्होंने मंत्री से परामर्श किया मंत्री ने विद्वानों को बुला कर पूछने की अनुमती मांगी राजा ने अनुमती दे दी सभी ब्रामन उपस्तित हुए राजा ने ब्रामनों को अपने सपने की बात बताई ब्रामनों ने कहा कि ही राजन यदि आप परिवार सहित इंद्रा एकादशी का वरत करेंगे तो आपके पित्तरों की मुक्ति हो जाएगी उस दिन से अगर आप शलीग्राम की पूजा करेंगे उन्हें तुलसी चड़ा कर ग्यारा ब्रामणों को भोजन करेंगे दक्षणा देंगे और आश्रिवाद लेंगे तो इससे आपके माता पिता को स्वर्ग मिलेगा आप रात्री के समय भगवान विश्णू के मूर्ति के पास ही सोना राजा ने ऐसा ही किया जब वे मंदिर में सो रहे थे तब ही भगवान के उन्हें दर्शन हुए और भगवान ने उनसे कहा कि है राजा वरत के प्रभाव से तुम्हारे सभी पित्र स्वर्ग को पहुँच गए है राजा इंदर सेन भी इस वरत के प्रभाव से इस लोग के सुख भोग कर अंत में स्वर्ग को गए जैहो विश्णू भगवान की अगर आपको यह कथा अच्छी लगी है तो प्लीज इसे लाइक करना और शेर करना इस तरह किवरत कथाओं और सुचनाओं के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले धन्यवाद